नमस्कार दोस्तों, आज मैं चार लाइन और चार फंदे का ये खुपसूर सा पैटन लाए हूँ देखें, सामने से ये ऐसा दिखाए दे रहा है और पीछे से ऐसा इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं इसे आप जन स्वेटर में, रेडी स्वेटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, टॉप में डालिए, बच्चो के स्वेटर में डालिए इसे आप किसी भी प्रजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा रहेगा और इसे बनाना बहुत ही आसान है यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस कर ले ताकि कोई भी मैं वीडियो डालू तो वो सबसे पहले आपको पहुँचे इसे बनाने के लिए चार के मल्टिपल फंदे चाहिए और तीन फंदा एकसा आपको फंदे सिधे बनाने हैं अगर अपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो इस लाइन में आप फंदे बढ़ा सकतें रंग सैड से हमारा डिजाइन इसाइट होगा तो ररंग सैड में हम एक फंदा उल्टा बनैंगे और दूसरा फंदा सीधा तो इन ही दो फंदों को हमें पूरी लाइन में दूराना है एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा तो इन ही दो फंदों को दूराते हुए हम पूरी लाइन कम्प्रीट कर लेंगे तो line complete करके मैं आपको दिखाते हूँ एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा बुनते हुए पहली line complete की जा चुकी है अब हम आ गए हैं सामने की तरफ और ये हमारा main line है तो ध्यान देजेगा उन को हम अपनी तरफ कर लेंगे और फिर पहला फंदा हमारा सीधा है तो इसे सीधा बुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे फिर देखें तीसा फंदा सीधा है इसे हम सीधा बुनेंगे उने यहाँ पर उन अपनी तरफ किया था, तो यह जाले जैसा बन गया है, इसे उठाएंगे और इन तीनों फंदों के उपर से इसे गिरा देंगे, उन अपनी और अगला फंदा उल्टा, तो इन ही चार फंदों को हमें पूरी सलाय में दूराना है, उन हमारा हमारी तरफ रह फिर उल्टा फिर सीधा जाली जैसा बनाया है इसे उठाएंगे और इन तीनों फंदों के ऊपर से इसे गिरा देंगे अब हमारे तीन के तीन फंदे रह गए अब अगला फंदा उल्टा फिर से देखिए उन हमारा हमारी तरफ है यानि यहाँ पर हमें जाली देना है फिर अगले फंदा देखिए सीधा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे नेक्स्ट फंदा उल्टा है इसे हम उल्टा बुनेंगे फिर अगला फंदा सीधा है इसे हम सीधा बुनेंगे हमने जाली देखे तीन फंदो को बुना सीधा उल्टा सीधा अब इस जाली को हम उठाएंगे और इन तीन फंदो के उपर से ऐसे गिरा देंगे उन अपनी ओर करेंगे अगला फंदा उल्टा अब इनी चार फंदों को हमें फिर से रिपीट करना है उन को हमें अपनी तरफ रखे रहना है और तीन फंदा हमें बुलना है देखिए सीधा है इसे सीधा उल्टा सीधा इन तीन फंदों को हम बुल लेंगे सीधा उल्टा सीध अब जो हमने जाली दिया है, इसे हम उठाएंगे और इन तीन फंदों के उपर से ऐसे गिरा देंगे अब उन अपनी ओर करेंगे और हम चौता फंदा हम उल्टा बुनेंगे इनी चार फंदों को हमें दूराना है उन को हमें अपनी तरफ रखे हुए ही तीन फंदों को बुनना है सीधा, उल्टा, सीधा, सीधा, उल्टा, सीधा और अब जाली को उठाना है और इन तीन फंदों के उपर से इसे गिरा देना है उनपनी और अगला फंदा उल्टा जाली दिया, अगला फंदा सीधा बना, उनपनी और नेक्स्ट फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा सीधा, तीन फंदो को हमने बुना, अब जाली को उठाएंगे और इन तीन फंदो के उपर से ऐसे गिरा देंगे, फिर उन अपनी उर करेंगे, अग्रा फंदा उल्टा, अब तीन फंदे हैं, उन अपनी तरफ रखे हुए ही इन भूनेंगे सीधा, उल्टा, सीधा और जालिक, और इन तीन फंदों की ऊपर से ऐसे किरा देते हैं अब हम आ जाते हैं, रॉंग साइड में यह हमारे डिजाइन का तीसा लाइन है, तो हर रॉंग साइड में हम पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, अगला फंदा सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर सेधा, तो उल्टा और सीधा इन्ही दो फंदो को हमें पूरी स्लाई में रिपीट करना है, एक फंदा उल्टा बुनना है, एक फंदा सीधा बुनना है, एक फंदा उल्टा बुनना है एक फंदा सीधा बुनना है, इसी तरह बुनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करने, अब हम आजाते हैं सामने की तरफ और ये डीजाइन का छौथा लाइन है, तो पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे या स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर करनेंगे और अगला फंदा उल्टा अब दो फंदा बुनने के बाद अब हमारा चार फंदे का पैटर्ण शुरू हो जाएगा उन अपनी और रखे हुए ही अगला फंदा सीधा बुनेंगे नेक्स्ट फंदा उल्टा फिर सीधा अब जाली वाले फंदे को उठाएंगे और इन तीन फंदों के उपर से ऐसे किरा देंगे उन अपनी और अगला फंदा उल्टा दो फंदा छोड़के इनी चार फंदों को हमें पूरी सलाई में दूरा ना है उन अपनी तरफ रखे रहेंगे और अगला फंदा सीधा यानि जाली देते हुए सीधा नेक्स्ट फंदा उल्टा फिर सीधा अब जाली वाले फंदे को उठाएंगे और इन तीन फंदों के उपर से यसे गिरा देंगे इन तीन फंदों को हमें बादना है इसलिए हमें पहले उन अपनी ओर रखे हुए ही सीधा बुणना होगा यानि जाली देते हुए सीधा फिर उल्टा फिर सीधा अब इन तीन फंदों को हमें बादना है तो इस जाली को उठाएंगे और इन तीन फंदों के उपर से ऐसे गिरा देंगे अब देखें तीनों फंदों हमारे बद गए हैं अब उन अपनी ओर करेंगे और चौता फंदा इसे हम उल्टा बुलेंगे तो इनी चार फंदों को हमें पूरी सलाई में दो राना है लास्ट में दो फंदे हैं एक फंदा उल्टा और दूसरे लास्ट फंदा सीधा तो ये हमारा चार लाइन का डिजाइन कम्प्रीट होता है देखिये फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो फ्रेंस आशा है आपको डिजाइन अच्छा लगा हो तो यदि आपको डिजाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब तक्स पर वाचिंग